आज से तकरीबन 5 साल पहले हर कोई मेटावर्स की बात करता था, यहां तक कि फेसबुक ने अपना नाम meta रख लिया था और यह बोला जाता था फ्यूचर आपका वो होगा कि आपको एक बड़ा सा वर्चुअल रियलिटी headset पहनना है और उसके बाद आप एक बिल्कुल ही नई दुनिया में यहां चले गए। यानी कि फ्यूचर बताया जा रहा था वर्चुअल रियलिटी headset था। और वो जमाना था पैंडेमिक का, लोग अपने घरों में थे और लोग घरों से बाहर ज्यादा जाते नहीं थे। और उस जमाने में हर एक कंपनी को लगा एक अपॉर्चुनिटी है कि हम अपना VR वाला प्रोडक्ट निकाल देते हैं, लोगों को वर्चुअल रियलिटी का स्वाद दे देते हैं और लोग फिर घर में ही बैठे बैठे दुनिया के मजे यहाँ पर ले लेंगे। लेकिन लोगों को यार रियल चीजें ज्यादा पसंद है और जब सारी चीजें नॉर्मल सी में आ गई उसके बाद आज के समय में लोग रियल चीजों को ज्यादा बेनिफिट करते हैं और जो वर्चुअल रियलिटी वाला वर्ल्ड है वो तो यार वर्चुअली होता चला गया। लेकिन क्या हो अगर वर्चुअल रियलिटी चीज बिल्कुल मेन स्ट्रीम के लिए बनी ही नहीं थी? बिल्कुल मैं ये बोल रहा हूं क्योंकि वर्चुअल रियलिटी हेडसेट्स ये कोई नया कंसेप्ट नहीं है, बहुत सालों से था। 10 साल पहले ऐसा लग रहा था कि ये कंसेप्ट टेक ओवर कर लेगा, यहां तक कि लोग गेम वर्चुअल रियलिटी में खेले हैं। लेकिन वर्चुअल रियलिटी की सच बात बताऊं क्या, अगर आपके पास वर्चुअल रियलिटी headset है, आप एक बार दो बार उसे यूज करोगे, आप डेली उसे यूज नहीं करने वाले हो, ये बिल्कुल इफेक्ट है। यहां तक कि वर्चुअल रियलिटी हाइप इतनी ज्यादा बढ़ी थी कि एप्पल जैसी कंपनी जो हाल फिलहाल किसी हाइप में जल्दी कूदती नहीं है, वो भी कूदी और उसने अपना विजन प्रो बनाया। और विजन प्रो का भी साथ भी यही हुआ कि लोगों ने एक बार दो बार उसे यूज किया, लेकिन उसके बाद उसे उठाकर एक कोने में ही रख दिया क्योंकि चीज इतनी ज्यादा प्रैक्टिकल नहीं थी। यानी कि इसको मेन स्ट्रीम होने में बहुत सारी दिक्कतें थी। सबसे पहले तो जो प्रोडक्ट होता है वर्चुअल रियलिटी headset, उसकी कीमत बहुत ज्यादा रहती है। वो प्रोडक्ट हमेशा इस लेवल का था ही नहीं कि लोग एक अपफ्रंट कॉस्ट दे इतनी ज्यादा बड़े headset के लिए, क्योंकि वो एक लग्जरी आइटम है। लोग उसे एक बार लेंगे, कुछ समय तक यूज करेंगे या फिर किसी को एक या दो बार उसे दिखाएंगे। हर बार उसे यूज करना कोई सेंस नहीं बनाता क्योंकि कीमत उसकी वाकई में बहुत ज्यादा है। अगली चीज, कंटेंट जो आप कंज्यूम करते हो वर्चुअल रियलिटी headset पे वो बहुत ही ज्यादा लिमिटेड होता है। यानी कि आज भी जो लिमिटेड नंबर ऑफ गेम्स है वही खेल सकते हो। विजन प्रो के लिए भी लिमिटेड नंबर ऑफ एप्स है वही आप कर सकते हो। यानी कि अगर आपको कोई भी अगर काम करना है वर्चुअल रियलिटी headset में, वो टेक्निकली इतना ज्यादा आप कर ही नहीं सकते क्योंकि कंटेंट ही उसके लिए बहुत ही ज्यादा लिमिटेड है। इवन एप्पल ने विजन प्रो के लिए बहुत सारी चीजें करी, स्पेशल वीडियो को यहाँ पे उतारा जाकि आईफोन का यूज करके आप एक 3D video record कर सके। यहाँ तक कि उन्होंने ये भी डिसाइड किया कि स्पेशल कैमरास बनाएंगे, अलग अलग स्ट्रीमिंग करेंगे और कंटेंट ढेर सारा बनाने की कोशिश करेंगे, बहुत सारी पार्टनरशिप करें। लेकिन क्या हुआ, इन the end लोगों ने उस चीज को उतना ज्यादा कंज्यूम करते ही नहीं है। यहाँ तक कि एप्पल अपना विजन प्रो 2 तो निकाल ही रही है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि आज के समय में एप्पल ने खुद अपना फोकस फ्यूचर के लिए विजन प्रो से हटा के कहीं दूसरी जगह कर दिया।
और हाँ, अगर आप सोच रहे हो कि वर्चुअल रियलिटी headset टोटली खत्म हो गए, तो मैं बोलना चाहूंगा यस, मेन स्ट्रीम यूजर्स जो यूज करते थे वर्चुअल रियलिटी हेडसेट्स को, वो यहाँ पे खत्म हो चुके हैं। होम यूज के लिए वर्चुअल रियलिटी headset कभी था ही नहीं, ना ही वो कभी आगे बढ़ पाएगा। ये चीज टोटली डिजास्टर यहाँ पे साबित हुई है रेगुलर कंज्यूमर के लिए, क्योंकि कंज्यूमर के एग्जैक्टली में किसी काम का नहीं है, ना ही किसी चीज को सॉल्व कर रहा है कोई प्रॉब्लम को। ये चीज एग्जैक्टली में कॉर्पोरेट और जो प्रोफेशनल जो इंडस्ट्री लेवल की चीजें वो होती है, यानी कि कोई कार बनाने से पहले ये देखना कि वो रियल लाइफ में कैसी लगेगी, तो वर्चुअल रियलिटी का यहाँ पे काफी ज्यादा यूज किया जाता है और उस डायरेक्शन में इन हेडसेट्स को यूज किया जाता है। और उसी डायरेक्शन में माइक्रोसॉफ्ट ने भी अपना होलो लेंस भी वहीं तक रखा है कि लोग है ना इंडस्ट्रियल यूज में उसको यूज करें, कंज्यूमर लोगों के लिए ये चीज टोटली यहाँ पे खत्म कर दी। लेकिन फ्यूचरिस्टिक विजन यहाँ पे काफी ज्यादा डिफरेंट लग रहा है, यानी कि हर बड़ी कंपनी जो कि एक जमाने में वर्चुअल रियलिटी headset पे कूद रही थी, वो अब अपना डायरेक्शन शिफ्ट कर रही है और उसके मल्टीपल रीजन है। यानी कि एक तो समझ में आता है कि बहुत महंगा headset होता है, यहाँ पे काम नहीं करता, ऊपर से हेल्थ रिलेटेड इश्यूज भी हो सकते हैं कि इतनी भारी चीज अपने सर तक आप कब तक पहन के रखोगे, उसका जो इम्पैक्ट होगा आपकी आईज के ऊपर लॉन्ग टर्म में कितना रहेगा, ये सारी चीजें। और कई सारे टेक्निकल चैलेंजेस भी थे कि बैटरी लाइफ, पूरी प्रोसेसिंग पावर देनी है वो, और लोगों को भी ये चीज है ना फर्स्ट टाइम के अंदर जो वाव फैक्टर होता है ना वही लेकर आए, उसके बाद ये चीज टोटली खत्म हो गई। लेकिन जब मैं फ्यूचरिस्टिक विजन के बारे में बात करता हूँ तो चीजें बहुत ज्यादा अलग हो जाती है। यानी कि अब मैं ये समझता हूँ कि फ्यूचरिस्टिक विजन कोई बड़ा वर्चुअल रियलिटी headset नहीं है, ये आपके स्मार्ट ग्लासेस हो सकते हैं। यानी कि पहले भी मैंने AI glasses के बारे में बात करी है और AI integrate करना ग्लासेस में एक स्मार्ट मूव था जो यहाँ पे meta ने किया था अपने rayban meta glasses के साथ। लेकिन ये टेक्नोलॉजी अब धीरे धीरे और एडवांस और बड़ी होती जा रही है। जैसे कि एप्पल के बारे में भी सुना है कि जब rayban ने अपने meta ग्लासेस डिस्प्ले वाले निकाले, तब यहाँ पे एप्पल को भी लगा कि इस तरीके का प्रोडक्ट वो आने वाले फ्यूचर में निकालना चाहते थे और इसलिए विजन प्रो को थोड़ा साइडलाइन कर रहे हैं और ये कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग भी अपने ग्लासेस यहाँ पे जल्दी से जल्दी उतारें जो एप्पल के इकोसिस्टम के साथ चले और आईफोन के साथ पेयर्ड अप होके एक विजन OS का एक लाइट वेट वर्जन यहाँ पे चला ले, यानी कि बेसिक काम यहाँ पे कर ले, क्योंकि टेक्नोलॉजी यहाँ पे तैयार हो चुकी है और वो टेक्नोलॉजी अब ऐसी है कि मेन स्ट्रीम बायर उसे यहाँ पे ले सकता है और लोगों को वो जो प्रॉब्लम रहती है ना कि कब तक एक headset ला के रखेंगे, वो चीज ग्लासेस के साथ नहीं, क्योंकि ग्लासेस अब हो चुके हैं काफी ज्यादा लाइट वेट। अगर आपको नहीं पता तो ऑलरेडी क्वालकॉम स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर ऑलरेडी है मार्केट में जो परफॉर्मेंस आपके ग्लासेस के अंदर डाल सकते हैं, जहां पे आप बेसिक जो काम रहते हैं वो कर सकते हो, चाहे जेस्चर्स का यूज करके कुछ करना हो या फिर सिर्फ ग्लासेस से सिर्फ बात ही क्यों ना करनी हो, ये चीज पॉसिबल है। और हाँ, ग्लासेस जो रहते हैं ना वो एक स्टैंड अलोन प्रोडक्ट नहीं है, वो एक एक्सेसरी के रूप में देखा जा रहा है जिसे आप अपने मोबाइल फोन के साथ पेयर अप कर सकते हो। इसके साथ ही बात करें डिस्प्ले की, तो अब ये भी कंफर्म हो चुका है कि डिस्प्ले यहाँ पे कैसे यूज किया जा रहा है वहां पर भी, यानी कि जो डिस्प्ले रहता है वहां पे आपको ऐसा नहीं कि आपको कोई माइक्रो एलईडी डिस्प्ले आपको देखने को मिल रही है, मिनी एलईडीज देखने को मिल रही है लेंस के अंदर।
बेसिकली ये कंफर्म होता है कि ये लोग ल्यूमस नाम की कंपनी है जिसका यूज कर रहे हैं उसके प्रोजेक्शन सिस्टम को, जो आपके ग्लासेस के अंदर एक छोटा सा प्रोजेक्टर होगा और जो ग्लासेस के ऊपर एक स्पेशल लेयर लगाई जाएगी वहां से रिफ्लेक्ट होकर आप इस चीज को देख पाएंगे। देखो सिंपल से कहने की बात है कि अगर ग्लासेस के अंदर अगर मैं डिस्प्ले को बिल्ड करूंगा तो वहां पे आप प्रिस्क्रिप्शन लेंसेज यूज नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हर प्रिस्क्रिप्शन ग्लासेस के लिए डिस्प्ले को डिजाइन करना पड़ेगा, वो चीज डिफिकल्ट हो जाती है। ईजी वे क्या रहती है कि आपके रेगुलर प्रिस्क्रिप्शन लेंसेज लगाओ, लेकिन जो राइट I वाला लेंस होगा ना वहां पे एक स्पेशल लेयर लगाओ जिसके थ्रू रिफ्लेक्शन काम करे और आप लोग को ये पता चले कि एग्जैक्टली में जो ग्लास होता है वो किस तरीके से काम करता है। और ये जो प्रोजेक्शन टेक्नोलॉजी है ना थोड़ी ऑलरेडी मेन स्ट्रीम हो चुकी है, सप्लाई चेन पे रेडी है, तो हाँ कई सारी कंपनीज अपने ग्लासेस यहाँ पर निकाल सकती है फ्यूचर में। यानी कि फ्यूचरिस्टिक जो विजन मेरे को लग रहा था कि इंसानों को पूरी तरीके से काट देगा, एक वर्चुअल वर्ल्ड में ले जाएगा, वो चीज़ नहीं होने वाली। अब एग्जैक्टली में प्रेजेंट वर्ल्ड में रहोगे और एक extra additional layer, additional information आपके ग्लासेस के अंदर आएंगे। और इसलिए मैंने बोला है कि स्मार्ट ग्लासेस कभी भी स्मार्टफोन को रिप्लेस नहीं करेंगे, लेकिन एक नया नीश कंसेप्ट बन के सामने जरूर आएंगे और यही हो रहा है। यानी कि वर्चुअल रियलिटी headset के एक डिक्लाइन हमें देखने को मिल रहा है और जो फोन के साथ जो वर्चुअल रियलिटी headset आते थे 400-500 रुपए वाले, वो तो बिल्कुल खत्म ही हो गए। अब जो नया जमाना आएगा वो आएगा ग्लासेस का, कि ग्लासेस हो गए, साथ में डिस्प्ले होगा, आपको बेसिक इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन ये बात रहेगी कि आपकी विजन के साथ इंटरफेयर नहीं करे। अगर आप चलते चलते अगर आप मैप देख रहे हो तो ये ब्लॉक नहीं करेगी आगे कोई गड्ढा है कि नहीं है, पता चला कहीं गड्ढे में ही आगे गिर गए। इस तरीके की प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व करनी पड़ेगी। और मैं आपको ये भी बता सकता हूँ कि फ्यूचरिस्टिक विजन कंपनीज का इस लेवल पे जा रहा है कि सिर्फ ग्लासेस तक नहीं रुकने वाला, हम लोग AR powered helmet भी देखने वाले, यानी कि इंडिया में लोग टू व्हीलर्स और बाइक्स यूज करते हैं और उसके अंदर भी आपको विंड स्क्रीन देखने को मिलती है सामने की तरफ, तो वहां पर भी आप AR related basic information कैसे देख पाओ, इस पर भी काम हो रहा है। और हाँ, अगर आप लोगों को लगता है कि किसी को अगर ग्लास पहनने में प्रॉब्लम हो रही है तो इसके भी अलग अलग गैजेट्स आने वाले हैं। एग्जाम्पल बात करें, एक लीक रिपोर्ट से पता चलता है कि एप्पल है वो अपने स्पेशल एयरपॉड्स को डेवलप कर रहा है जिसके अंदर कैमरा लगा होगा, यानी कि किसी को ग्लासेस नहीं पहनने तो एयरपॉड्स पहन सकता है, उसके अंदर कैमरा होगा, वो सामने क्या चल रहा है वो देख पाएगा। और मान लो अगर आपने एयरपॉड्स भी नहीं पहनने तो यहाँ पे आप ईयररिंग्स भी पहन सकते हो जिसके अंदर आपको बोन कंडक्शन वगैरह के थ्रू यहाँ पे साउंड भी सुनाई देती रहेगी और आप लोग है ना यहाँ पे आपस में हेल्थ वगैरह भी ट्रैक करते रहोगे और बेसिक जो AI वाले टास्क होते हैं वो कर लोगे। यानी कि उसके अंदर आपको वो ये पूछना पड़ेगा कि सामने कौन सी चीज़ें, आपको डायरेक्शन यहाँ पे कौन सा लेना है, ये सब बातें। यहाँ तक कि मैं आपको ये बता सकता हूँ कि यहाँ पे सिर्फ ग्लासेस तक सारी चीज़ें लिमिट नहीं रहेंगी, आपको स्पेशल AI pins और AI hardware भी देखने को मिल सकता है जिसके अंदर छोटा डिस्प्ले और ये सारी चीज़ों कि बार बार है ना मोबाइल फ़ोन को निकालने की ज़रूरत ही ना पड़े। आप किसी भी चीज़ को पहने रहो और आसपास के एनवायरनमेंट के साथ वो इंटरेक्ट करेगा और आपको सारी चीज़ें बात करके यहाँ पे सुनाई देती रहे। और हाँ, अगर आप लोग को लगता है कि मोबाइल फ़ोन का कोई रिप्लेसमेंट आने वाला, मेरे हिसाब से मोबाइल फ़ोन का कोई रिप्लेसमेंट आने वाले कई सालों तक नहीं आने वाला, जबकि मोबाइल फ़ोन जैसे हम यूज़ करते हैं उसका ऑपरेटिंग सिस्टम जो रहता है ना वो यहाँ पे ट्रांसफॉर्म होने वाला है। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी बात कर चुका हूँ, फ्यूचर में और कैसे बात करूंगा कि कैसे एवोल्यूशन एग्जैक्टली में 5 सालों में हम देखने वाले हैं, जो बहुत बड़ा होने वाला है वो हार्डवेयर डिवाइस फॉर्म फैक्टर को चेंज नहीं करेगा। एग्जैक्टली में इंटरनल हम सॉफ्टवेयर को इंटरेक्ट कैसे करेंगे, यूज कैसे करेंगे ना, ये चीज यहाँ पे बदलेगी। VR headset देखा जाए तो बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स चीज थी, उसे बहुत ज्यादा सिंपल बनाने की कोशिश की गई, लेकिन कंज्यूमर्स ने इसे आउटराइट रिजेक्ट ही किया है। आज के समय में VR headset जो रहते हैं और ज़्यादा कम होते जा रहे हैं, और इसके साथ ही यहाँ पे जो नई टेक्नोलॉजी के साथ जो ग्लासेस का जो कॉन्सेप्ट होगा ना, वो यहाँ पे और भी ज़्यादा बड़ा होता जाएगा। इवन अगर आप लोग बात करते तो मैं ये भी प्रेडिक्शन दे सकता हूँ कि यहाँ पे सैमसंग वाले जो प्रोजेक्ट वुहान बना रहे हैं एंड्रॉइड के साथ XR के साथ डेवलप करके, ये प्रोजेक्ट भी यहाँ पे कुछ खास चलेगा नहीं। देखो मार्केट के अंदर एक बात रहती है कि यार एप्पल ने जो चीज़ करी वो उसे हर कोई कॉपी करने की कोशिश करता है कभी ना कभी। विजन प्रो एक ऐसा कॉन्सेप्ट है, इसे कॉपी करने में थोड़ा टाइम लगा, लेकिन इसके कॉपीज आ गए, जैसे कि वीवो ने अनाउंस किया चाइना के अंदर, सैमसंग अपना एक लेकर आ रही है। लेकिन ये कंसेप्ट जब फंडामेंटली फ्लॉड है, लोग जब एप्पल को ही एक्सेप्ट नहीं कर रहे तो दूसरे प्रोडक्ट को कैसे एक्सेप्ट करेंगे ना, ये एक बात है। और मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि बड़े हेडसेट्स जो रहेंगे ये मार्केट में चलेंगे ही नहीं, वाव फैक्टर ही बन के रह जाएंगे और उसके बाद दोबारा से इसको कोई हाथ नहीं लगाएगा। अगर वाकई में इसमें पोटेंशियल होता तो विजन प्रो को लोग और ज्यादा यूज कर रहे होते और एप्पल इसकी डेवलपमेंट ऑलरेडी फास्ट कर चुका होता, क्योंकि ओरिजिनल आईफोन के साथ ही हुआ। आईफोन 1 एक ग्राउंड ब्रेकिंग प्रोडक्ट था, इसलिए हर साल एप्पल उसमें इंप्रूवमेंट लाके कुछ ना कुछ करता रहा। विजन प्रो के साथ यह जो headset वाली कैटेगरी रहती है ना, ये कैटेगरी कभी इतनी बड़ी थी ही नहीं, बहुत ही ज्यादा लिमिटेड और नीश कैटेगरी, तो वही बन के रह जाएगी। ग्लास एक ऐसी चीज है जो मार्केट को फोड़ सकता है, वो उसके अंदर पूरा पोटेंशियल है। कभी अगर आपको मौका मिले तो कभी AI या meta वाले ग्लासेस को यूज करके देखना, तभी पता चलेगा। क्योंकि एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम बताऊं क्या है ग्लासेस या वर्चुअल रियलिटी इन हेडसेट्स या इन सब के साथ, वो ये है कि आप इसे सोशल मीडिया के ऊपर दिखा नहीं सकते, यानी कि आप इंस्टाग्राम की पोस्ट में इसे नहीं दिखा सकते कि एग्जैक्टली काम कैसे करेगा, एक्सपीरियंस कैसा रहेगा, और इसका डेमो लाइव वीडियो में नहीं दिया जा सकता। जो भी डेमोज आप लाइव देखते हो वो सब प्री रिकॉर्डेड रहते हो, प्री रिकॉर्डेड चीज़ें रहती है कि इसको हमें ऐसे दिखाना है, इसलिए उसमें ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं आती। लेकिन एक बार जब आप इसे एक्सपीरियंस करोगे तभी आपको पता चलेगा कि ये जो ग्लासेस रहते हैं ये एग्जैक्टली में किस डायरेक्शन में यहाँ पे मूव कर रहे हैं और एग्जैक्टली में फ्यूचर क्या हो सकता है। तो यार ये एक छोटी सी चीज़ थी, देखते हैं फ्यूचर में और क्या क्या चीज़ें निकल कर आती है, कौन से नए प्रोडक्ट निकल कर आते हैं, वर्चुअल रियलिटी के दोबारा से वापस आता है या फिर हम AR वाले जो ग्लासेस आ रहे हैं इसी डायरेक्शन में हम काफ़ी ज़्यादा मूव ऑन करते चले आते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग बात होगी, आने वाला फ्यूचर काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, और अगर आपको कोई चीज़ पसंद आई है तो यहाँ पे वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना, कुछ नया सीखा हो तो। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.